और रमेश विदुडी जी ने जो सब्द उपयोग किया वो कहीं से भी acceptable नहीं बात खतम हो गई थी लेकिन after thought के तौर पर जो है विपक्ष ने इस मुद्दे को जानबुझ कर उठाने की कोशिस की और बार बार दानी सली प्रधान मंत्री जी को नीच कह रहे थे और यदि आप प्रधान मंत्री जी को देश के इतने लोकप्रिय प्रधान मंत्री जी हैं गरीब का बेटा हो गया तो आप उसको नीच कह दोगे जो कॉन्ट्रोवर्सी चल रही है लोकसभा की कि दानिस अली का या काफी वीडियो जो है चल रहे हैं कि दानिस अली को जो है भर को जो है कोई accept नहीं करेगा मुझे लगता है कि प्रजात अंत्र में विरोध करने के अपने महत्व हैं लेकिन सब्दों की मर्यादा जो है वो बनी रहनी चाहिए और रमेश विदुडी जी ने जो सब्द उपयोग किया वो कहीं से भी acceptable नहीं है वो गलत सब्द है और इन सब्दों का प्रियोग जो भी करते हैं वो निंदनी है लेकिन उस दिन मैं सदन में खुद मौझूद था मैंने मानिन लोकसभा के स्पीकर को कहा है मैंने पत्र लिखा है और पत्र लिखकर कहा है कि जो चंदरयान पर उस दिन discussion हुआ मानि राजना सिंग जी ने जिस discussion को start कि और आपको पता है कि विधोडी जी की इस घटना के बाद मानि राजना सिंग जी ने खुद से माफी मागी थी सदन से और कहा था कि इस तरह की बाते नहीं होनी चीए वो बात खतम हो गए थी लेकिन after thought के तौर पर जो है विपक्ष ने इस मुद्दे को जानबुज कर उठाने की कोशिस की मैं खुद वहां मौझूद था और बार बार दानी सली प्रधान मंत्री जी को नीच कह रहे थे और यदि आप प्रधान मंत्री जी को देश के इतने लोकप्रिय प्रधान मंत्री जी है गरीब का बेटा हो गया तो आप उसको नीच कहद हो गया आप अपने नाम के पीछे इदी कुमर दानी सली लगाते हो कुमर का मतलब इदी राजा इदी आप हो गए तो आप अपने आपको किसी को भी किडे मकोडे समझोगे और सभाविक है कि हम महरती जनता पार्टी के लोग मोदी जी के कारण ही जीत कराते हैं मोदी जी हमारे नेता हैं तो हम जो है जीत कराते हैं जनता वोट मोदी जी को देती है और कोई स्पीकर इदी बोल रहा है उसको बार बार प्रवोक कर रहे हो और मैं इस विदोडी जी को प्रवोक क्या और उसमें भी आप प्रधान हो महाभारत हो, गीता हो, वेद हो, अपनिशद हो, हमारे लिए वो भात्पुन है, जो भी उसमें लिखी वी बाते हैं, वो मेरे लिए पत्थर के लकीर के समान है, कुरान में जो बातें लिखी वी हैं, वो मुसल्मानों के लिए पत्थर के लकीर के समान है, बाइबिल में जो चर्चा में करता। कोसिस की चाहिए डीम के के सांसद हो इन सबों के लिए एक inquiry committee बठाइए कि आप finally इस तरह की भासा की गरीमा किसने गिराई